नमस्कार, स्वागत हैं, आज हम ध्यान के माध्यम से मन को सांथ करने और सरीर को आराम देने के लिए एक छोटी सी यात्रा पर निदले वाले हैं यह ध्यान आपको सांथी की स्थिती में ले जाएगा, जहां आप अपनी चिंताओं से मुख्थो कर सुपून और संतुलन महसूस करेंगी, किर्प्या एक सांथ और आराम दायक स्थान पर बैठी या लेड़ जाए, अपनी आखें बद करें और अपनी पूरी एकागरता अप हम ध्यान की सुरुआत करेंगी, सांसों पर ध्यान केंट्रित करें, आराम से अपनी इस्थिती में बैठें या लेड़ जाए, ध्यान रखें कि आपकी पेट सीधे हो, और आप पूरी तरह से सहज भसूस कर रहे हो, अब दीरे दीरे अपनी आखें बन करें, गहरी सांस ने नाक से हवा अंदर और खीचे और मुझ से धीरे धीरे बाहर चोड़ो, फिर से गहरी सांस ले और बाहर चोड़ो, जैसे जैसे आप गहरी सांसे ले रहे हैं, आप वैसूस करेंगी, कि आपके सरीर और मन में एक गहरी सांस की और सुपूल मरता जा रहा है, आप अपने सांस कि यह की लानकी सरे प्रवीयिस कर रहे और टीरे दीरे बाहर कर ले हैं। हर सास के सान आप और अधिक साल्ड होती जा रहे हैं। हर सास के साथ आपकी सारी चिंदाए और तनाव दूर होते जा रहे हैं अब कुछ पल केवल अपनी सांसों पर ध्यान दें और महसूस करें कि कैसे आपका सरीर धीरे धीरे हलका और सांत हो रहा है सरीर का ध्यान रखें अब हम अपने सरीर पर ध्यान केंद्रिट करेंगे अपने पैरों से सुरुआत करें महसूस करें कि आपके पैर किस तरह से जमीन को चू रहे हैं अब उन्हें पूरी तरह से आराम देंगे फिर धीरे धीरे उपर की ओर बढ़ें अपने खुड़ों जावों और कमर पर ध्यान दें इन्हें भी धीला छोड़ दें अब अपनी पीट और पेट पर ध्यान दें किसी भी तरह का तनाव हो तो उसे छोड़ दें फिर अपने कंदों और बाहों पर ध्यान दें गंदों में कितना भी तनाव हो उसे बाहर निखान दे अपने हाथों और उंग्लियों को पूरी तरह से डीला छोड़ते अब अपनी गर्दन और चहरे पर ध्यान दे अगर माते या जबने में कोई तनाव हो तो उसे भी जाने दे आपका पूरा सरीफ अब आराम की इस्तिती में हैं आप हलका महसूश कर रहे हैं और आपका सरीफ पूरी तरह से सान्थी की इस्तिती में हैं अब हम अपने मन की और ध्यान देंगें हमारे मन में कई विचार आ सकते हैं लेकिन हमने आले और जाने देंगें किसी भी विचार को अकंडी की कोशिस ना करें अब उसे सुखावी को उसे बहने दें अगर कोई विचार आता है तो उसे देखें जैसे कि आप बादलों में आस्मान में बहते हो देख रहे हैं बादलों को बे आते हैं और पे देरे देरे गायब हो जाते हैं हम अपगे मुन इक सांथी है, आपके मन इक सांथ जी आज तरहाएं जिसमें कोई भी हन्चन रही है। हर सांस के साथ आपका मन और अधिक सांथ होता जा रहा हूँ है आपके भी तर आपके बन सांती, सुफूल और सुदूलन है आप इस सांती मूल इस्तिती में रहते हुए हम अपने जीवन की अच्छी चीज़ां के लिए आवार बेक्त करें अपने जीवन की किसी एक अच्छी चीज़ के बारे में सोचे चाहिए मैं चोटी हूँ या बड़ी, इसके लिए मन में आवार महसूश करें अब एक सिकारात्मा विचार अपने मन में रखें यह विचार हो सकता है कि मैं सांत हूँ, मैं सुरक्चित हूँ, मैं संतुलित हूँ इस सकारात्म भीचार को अपने मन में दीरे धीरे दोराएं और फिर महसूस करें कि यह भीचार आपके पुर्ए अस्तित में फैन रहा है अब दीरे दीरे अपने ध्यान की इस्थितिसे बाहर आने की तैयारी करें अपनी सासों का फिर से धान केंद्ध करें तेहरी सास से में आप प्रो दीरे-दीरे बाहर चुड़े अपने सरीब को महसुश करें अपने हाथों और बेल obec को दीरे-देरे हिलाई आवाग धान-धान कर रहे थी तो दीरे-धी अपने हाथों को बिलाएं और उन्हें अपने चेहरे पर रखे अब जब भी आप तैयार हों दीरे दीरे अपनी आखे को लिए अपनी धान की यह प्रकिलिया पूरी कर लिए अब आप पहले से अधिक सांत और सुपूर भरे और ताजगी से भरे हुए महसूस कर रहे हो ले यह अप्यास किसी भी समय किय आजा सकती है तब आपको अपने मन में और सरीर को सांत करने की आवे शक्ता इसे नियमे तूप से करने से आपकी जीवन में अधिक सांत और सांती महसूस करें धन्यवाद आप गीराद सुखन और सांती पूले हो सुपरात्री झाल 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 झाल